ओम शांति। आज 16 जुलाई 2023 है। हम कोई भी कार्य सीखते हैं और दूसरों को सिखाने की भी कोशिश करते हैं, लेकिन आज के Slogan में हमें ये बात स्पष्ट कर रहे हैं कि कौन सी विधि अपनाया होगा जिससे हम दूसरों को सही तरीके से सिखा सकते हैं। आइए कौन सा विधि है वो जानते हैं आज के Slogan से। दूसरों को कहकर सिखाने के बजाय करके सिखाने वाले बनो। कोई भी कार्य को सीखना व सिखाना ये बहुत बड़ी कला है और बहुत बड़ा गुण भी है। तो किसी भी चीज़ को सीखने के लिए मुख्य रूप से चार बातें चाहिए। चार बातों के ज़रिए व्यक्ति सीखता है। पहला है सुन के सीखना या सुना के सिखाना। दूसरा है पढ़ के सीखना या पढ़ा के सिखाना। तीसरा है देख करके या दिखा करके सीखना व सिखाना। और चौथा है करके सीखना या करके सिखाना। जब हम कोई चीज़ को सुनते हैं या सुनाते हैं या कहते हैं तो उस सुनने व सुनाने में केवल फाइव परसेंट हम सीख पाते हैं। और जब हम पढ़ते हैं या पढ़ाते हैं तो उससे हम केवल टेन परसेंट सीख पाते हैं। और जब हम देख करके सीखते हैं या दिखा करके सिखाते हैं तो उसमें केवल बीस परसेंट ही सीख पाते हैं, सिखा पाते हैं। परंतु जब हम कोई भी चीज़ को स्वयं करते हैं या करके सिखाते हैं या करके सीखते हैं तो उसमें 75 परसेंट व्यक्ति सीखता है। क्योंकि जब हम कोई भी चीज़ को करने लगते हैं तो उस करने में स्वयं अनुभवी बन जाते हैं। क्या सही, क्या गलत, क्या होना चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए, स्वयं उस चीज़ को करने में अनुभव हो जाता है और उससे हम खुद ही सीख जाते हैं। जो अन्य चीज़ों के ज़रिए हम सीख नहीं पाते वो करके या करा के हम सीख पाते हैं और सिखा पाते हैं। इसलिए बाबा कहते हैं श्रेष्ठ कर्म हम करते हैं तो उस श्रेष्ठ कर्म से दूसरों को भी हम सिखा पाते हैं और स्वयं भी हम सीख पाते हैं।
क्योंकि सिखाना केवल दूसरों को नहीं है, सिखाना हम खुद को भी है। और जब हम श्रेष्ठ कर्म करते हैं तो हम प्रेरणा के स्रोत बन जाते हैं सभी अन्य आत्माओं के लिए। न केवल प्रेरणादायी बनते हैं, लेकिन साथ-साथ उन आत्माओं को उस श्रेष्ठ कर्म को करने के लिए हिम्मत भी दिला, दिलाने की समर्थी उस कर्म के अंदर आ जाती है जो दूसरों, हमें देख कर के दूसरे लोग भी करते हैं। इसलिए बाबा का यही Slogan है, जैसा कर्म हम करेंगे हमें देख और करेंगे। और इसीलिए साकार मम्मा और साकार ब्रह्मा बाबा ने भी यज्ञ के अंदर रहते हुए हर कार्य पहले अपने आप किया। बच्चों को कुछ कहा नहीं, लेकिन जहाँ पर सेवा स्थान है वहाँ स्वयं पहुँच जाया करते थे और खुद करने लग जाते थे अन्य सेवाएं। और बच्चे मम्मा बाबा को सेवा करते, कार्य करते हुए देख करके स्वयं भी करने लग जाते, खुशी खुशी उमंग उत्साह के साथ, हिम्मत के साथ करने लग जाते। इसी तरह मम्मा बाबा ने भी बच्चों को कह कर के नहीं सिखाया, परंतु स्वयं करके सिखाया। और यही है सिखाने की यथार्थ विधि। ओम शांति।